नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। दोस्तों, आज की वीडियो है Follicular Study या फिर Follicular Monitoring क्या होती है इसको लेकर के। दोनों एक ही चीज़ है, अलग-अलग नाम है। देखिए क्या होता है, बड़ी सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा। अगर आप इस चीज़ से सफ़र कर रहे हैं तो आप जल्दी से इस चीज़ को सर्च करते हैं यूट्यूब पर कि होता क्या है पता कर लूं, या फिर आपके अंदर जिज्ञासा होती है कि इसे सुसुना होता है तो फिर आप सर्च करते हैं उस चीज़ को। तो मैं बड़े सिंपल वे में, बिल्कुल सिंपल भाषा में आपको समझाऊंगा क्या होता है। देखिए जल्दी से समझिए कि अगर आप शादीशुदा हैं और आप बच्चे की प्लानिंग कर रहे हैं, बेबी प्लानिंग कर रहे हैं, तो आपको अगर कोई प्रॉब्लम है, आप बेबी कंसीव नहीं कर रहे हैं, तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं। लेडी डॉक्टर है या फिर कोई जेंट्स डॉक्टर हैं, आप उनके पास जाते हैं, आप उन्हें बताते हैं कि जी हम ट्राई कर रहे हैं बट आप बेबी कंसीव नहीं कर पा रहे हैं। अब क्या होता है कि वो डॉक्टर आपको सलाह देता है कि आप एक अल्ट्रासाउंड कराएं। आप जो सोनोग्राफी बोलते हैं, सोनोग्राफी या फिर अल्ट्रासाउंड एक ही चीज़ है। तो आ, आप अल्ट्रासाउंड कराते हैं, उसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। उसमें Ovary में देखा जाता है कि कोई सिस्ट गांठ तो नहीं है, बच्चेदानी में कोई गांठ तो नहीं है, ये चीज़ें आप देखते हैं। कोई बच्चेदानी में स्वेलिंग यानी यूट्रस में कोई स्वेलिंग तो नहीं है, कोई सूजन वगैरह तो नहीं है, कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, आपको यूटीआई तो नहीं है, आपको कोई इस तरह का संक्रमण तो नहीं है जिस वजह से आप बेबी कंसीव नहीं कर पा रहे हो, या फिर आपकी एंडोमेट्रियम लेयर जो कि एक गद्दी होती है जहाँ पर बच्चा बनता है, एक अंडा आता है वहाँ पर शुक्राणु से मिलकर के वहाँ पर गद्दी पर चिपक जाता है, वहाँ पर ही उसका पोषण होता है। तो अगर वो गद्दी पतली है, थिकनेस उसकी कम है, तो आप बेबी कंसीव नहीं कर सकते। अगर ज़्यादा है तो भी नहीं कर सकते हैं। तो इसकी जो रिक्वायर्ड साइज होती है 8 सेंटीमीटर से लेकर के 11 या 12 सेंटीमीटर तक चल जाता है। होने को 6 सेंटीमीटर पर भी बेबी कंसीव हो जाता है, वो रेयर केस है, कुछ भी हो सकता है होने को। लेकिन जो मेडिकल में बताया जाता है वो बताया जाता है कि 8 सेंटीमीटर से लेकर के 11 या 12 सेंटीमीटर तक की अगर आपकी एंडोमेट्रियम लेयर है तो आपको बेबी कंसीव करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अब बात करें कि फिर Follicular Study की जरूरत क्या पड़ी, तो आपने देखा इन सब चीजों को अल्ट्रासाउंड में, तो अगर आपने इन चीजों को नॉर्मल पाया कि एंडोमेट्रियम लेयर भी ठीक है, कोई रसोली, कोई गांठ, कोई किसी तरह की कोई इन्फेक्शन नहीं है, फिर भी बेबी कंसीव नहीं हो पा रहा, तो उसका कारण क्या है? अब डॉक्टर को शक होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं फोलिकल का जो साइज है, अंडे का जो साइज है वो कम बन रहा हो, क्योंकि जो रिक्वायर्ड साइज होता है 18 mm से 20 mm के बीच में होना चाहिए। अगर अंडे का साइज, जो अंडा बनता है, डेट आती है आपको, उसके बाद अंडा एक बनता है, तो फिर अगर उसका साइज कम है, 17 mm हो गया, 17 mm तक भी देखो कंसीव हो जाता है, किस्मत का कुछ पता नहीं, 16 mm तक भी हो जाता है, बट पता चला 12 mm है, 9 mm है, 8 mm है, बढ़ ही नहीं रहा है, तो यहाँ पर थोड़ा समझने की बात बनती है। या फिर आपका फोलिकल साइज 7 mm पर ही टिक गया है, कुछ बढ़ ही नहीं रहा है, वो इंजेक्शन लगाते हैं आपको, वो दवाई देते हैं ताकि उसका अंडे का साइज बढ़ जाए। तो अगर ये साइज आपका बढ़ नहीं रहा है तो उस वजह से आपको बच्चा नहीं हो पाएगा, बेबी आप कंसीव नहीं कर पाओगे। तो उसको जानने के लिए Follicular Study को बताया जाता है, Follicular Monitoring को बताया जाता है। उसके लिए डॉक्टर आपको बोलते हैं अल्ट्रासाउंड, लेकिन ये होता है टीवीएस, ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी।
टीवीएस यानी कि आपको वेजाइना के थ्रू आपका अल्ट्रासाउंड होता है, एक मशीन आपको लगाई जाती है, आपको डॉपलर जो लगा जाता है वो वेजाइना के थ्रू लगाया जाता है और उसमें अंदर के पार्ट जैसे ovaries हो गई आपकी, बच्चेदानी हो गई आपकी, यानी यूट्रस हो गया, सर्विक्स हो गया, बच्चेदानी का मुंह हो गया, सारी चीजें आपकी जानकारी उसमें ली जाती है। वो Follicular Study होती है। तो उसमें क्या करते हैं वो आठवें दिन, जैसे आपको आज डेट आई तो वो दूसरे दिन बुलाते हैं कि जी डेट आने के दूसरे दिन आपको आना है, पेशेंट को या लेडी है जो जो बच्चा चाह रहे हैं उन्हें दूसरे दिन आना है। आज डेट आई, कल आप डॉक्टर के पास जाएंगे। अब वो आपको कुछ दवाई लिख करके देंगे अंडा बड़ा करने की, और फिर वो एक चीज करते हैं आठवें या दसवें दिन डेट आने से, आठवें या दसवें दिन, आठवें नौवें दसवें उनके ऊपर होता है, आठवें नौवें जब भी आप वो चाहते हैं वो बोलते हैं कि आप टीवीएस कराइए, Follicular Study कराइए। तो आठवें दिन जिस दिन डेट आई, मान लीजिए आज एक तारीख को डेट आई है तो आप आठ तारीख को जाएंगे Follicular Study कराने, यानी अल्ट्रासाउंड टीवीएस कराने, तो वो आठ तारीख में होगा। फिर एक दिन छोड़ के फिर दूसरे दिन होता है, फिर एक दिन छोड़ के फिर ऐसा होता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि बीच में दो दो दिन का गैप हो। वो जो अल्ट्रासाउंड वाले होते हैं या डॉक्टर हैं वो बताते हैं कि आपको कितने दिन आना है। मान लिया जैसे आज सात एम एम आया, आपने आठ तारीख को कराया, एक तारीख को डेट आई थी, आठवें दिन आपने यानी आठ तारीख को टीवीएस किया, Follicular Study कराई, तो आपका आया उसमें अंडे का साइज सात एम एम। तो डॉक्टर क्या करेगा, एक दिन छोड़ के कल नहीं बुलाएगा, वो परसों बुलाएगा। उसमें देखा उसने आपका आया नौ, यानी बढ़ रहे हैं, तो वो फिर एक दिन छोड़ के फिर बुलाएगा। तो ये तीन या चार बार या पांच बार भी आपकी Follicular Study हो जाती है। एक बार ही चार्ज होता है आपका, हज-, अ, हजार रुपये हो, बारह सौ रुपये हो, पंद्रह सौ हो, जो भी हो। मैंने सिर्फ एक एग्जांपल दिया है, वैसे इसका रेट जो होता है अट्ठारह सौ या दो हज़ार रुपये होता है, अट्ठारह सौ रुपये, उन्नीस सौ रुपये, दो हज़ार, वो रिक्वायरमेंट जो उनकी अनुसार है वो डॉक्टर को पता है कि भैया कितने रुपए लेने हैं, वो मैं नहीं कह सकता कितने हैं, अलग अलग शहर के अलग अलग हैं। लूटने वाले डॉक्टर हैं तो बढ़िया तरह से लूटेंगे, बट पंद्रह से पंद्रह सौ से लेकर के दो हज़ार के बीच में ये हो जाता है जहां तक मुझे पता है। तो उसमें क्या होता है, एक बार चार्ज करते हैं ये, तो जो पांच बार भी बुलाएंगे ना आपको, ये एक दिन छोड़ के, एक दिन छोड़ के, एक दिन छोड़ के, तो वो फ्री होते हैं। पहले दिन पैसे ले लेंगे, पांच दिन आपका फ्री होगा। एक लिस्ट बना देते हैं अल्ट्रासाउंड की, उस पर पेपर पे, उस पर लिखते रहते हैं कितना कितना साइज बढ़ता जा रहा है इसमें। उससे आपको क्या होता है, जैसे फिर आपने अल्ट्रासाउंड कराया तो फिर आप डॉक्टर के पास जाते हैं, अपने जहां आपका इलाज चल रहा है उस लेडी डॉक्टर के पास, आप उसके पास जाते हैं कि मैम ये मैंने अल्ट्रासाउंड कराया, ये देखिए साइज में बढ़ रहा है, इतना इतना बढ़ता जा रहा है, अब मुझे क्या Procedure करना है, या फिर मैम मेरा तो साइज बढ़ ही नहीं रहा है, पहले कराया था सात एम एम आया, इस बार कराया सात पॉइंट दो आया, कुछ सुधार ही नहीं हो रहा है उसमें, अब क्या करना है। तो उसके अनुसार वो डॉक्टरनी जो होती है या फिर जो लेडी डॉक्टर है वो आपको दवाइयां लिख करके देती है या फिर आपको इंजेक्शन लगाती है ताकि बच्चे का, सॉरी, जो अंडे का साइज है वो बढ़ जाए।
तो उसमें क्या करते हैं, फोलिकल का, अंडे का नहीं, फोलिकल का होता है जिसमें अंडा रहता है, फोलिकल का होता है, ये देसी भाषा में समझाते थे कि अंडे का साइज, बट फोलिकल का जिसके अंदर अंडा रहता है, तो उसका साइज बढ़ाने के लिए वो इंजेक्शन दे देते हैं, वो रेगुलर एक हफ्ते गोली चला देते हैं, या फिर अगर सही चल रहा है हिसाब तो इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, केवल गोलियों से ही काम चल जाता है ताकि वो अंडा सही शेप में रहे, कोई उसे दिक्कत ना हो, पालन पोषण उसका सही होता रहे। तो ये चीज़ डॉक्टर देखती रहती है, रेगुलर उसमें कराते रहते हैं। तो ये Follicular Study होती है जिसमें कि आपके फोलिकल के साइज को, अंडे के साइज को देखते रहते हैं कि कितना बढ़ रहा है, कितना घट रहा है, उसी अनुसार डॉक्टर दवाई चलाती है। कहते हैं ना कि हमारी भैया हमारे तो घरवाली का इलाज चल रहा, वो यही इलाज होता है। Follicular Study होती है, उसके अनुसार ही वो दवाई देते हैं। अगर Follicular Study बिल्कुल सही है, अंडा सही बन रहा है, तो दूसरे कारणों पर नजर देखी जाती है कि फैलोपियन ट्यूब जिसमें अंडा चल करके यूट्रस तक पहुंचता है वो तो नहीं जाम है, ताकि अगर वो जाम है तो फिर वो अंडा नहीं आ पाएगा यूट्रस तक, या फिर कोई रसोली तो नहीं है जिसकी वजह से बच्चा नहीं हो पा रहा है। सारे कारण देखे जाते हैं। तो एक ऐसा Procedure नहीं है कि बच्चा नहीं हो पा रहा है तो बस कमी है, भैया वो कमी क्या है वो पता करने के लिए अल्ट्रासाउंड पहले कराया जाता है, उसके बाद करम दर करम दर करम दर आप आगे बढ़ते हैं। तो Follicular Study इसी चीज का नाम है। उम्मीद करता हूं समझाने में सफल रहा हूंगा, लेकिन अगर कोई चीज मुझसे रह गई है और आप मुझसे कोई चीज जानना चाह रहे हैं तो आप मैसेंजर पर मैसेज कर सकते हैं। अगले वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार, धन्यवाद।